नमस्कार, स्वागत है आपका Newz World India में। आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी और आप देख रहे हैं हमारा खास show special day. Special day में आज बात करेंगे Cristiano Ronaldo की। Cristiano Ronaldo खेल जगत का एक ऐसा नाम है जिसके फैंस दुनिया भर में मौजूद हैं। फुटबॉल भले ही भारत में इतना ना पसंद किया जाता हो, लेकिन मशहूर फुटबॉलर Cristiano Ronaldo के प्रशंसक भारत में लाखों की तादाद में मिल जाएंगे। आज इस डैशिंग, हैंडसम और स्टाइलिश फुटबॉलर का जन्मदिन है, तो चलिए जानते हैं उनसे जुड़ी कुछ खास बातें।
Cristiano Ronaldo को खेल की वजह से ही लोग उन्हें पसंद नहीं करते, बल्कि उनकी दरियादिली और उनके अच्छे स्वभाव के भी चलते लोग उनके बहुत बड़े फैन हैं। Cristiano Ronaldo ने अपने फुटबॉल करियर की शुरुआत मैनचेस्टर यूनाइटेड से की थी, लेकिन रियल मैड्रिड से खेलने के बाद उन्हें दुनिया भर में एक अलग लोकप्रियता मिली। रोनाल्डो के नाम पांच बैलोन डी और खिताब हासिल करने का रिकॉर्ड है। रोनाल्डो के जन्मदिन के मौके पर आज हम आपको उनसे जुड़ी हुई कुछ ऐसी बातें बताने वाले हैं जिनके बारे में शायद बहुत ही कम लोग जानते हैं। पंद्रह साल की उम्र में उन्हें रेसिंग हार्ट नाम की एक मेडिकल प्रॉब्लम डायग्नोस हुई थी। इसी वजह से उन्होंने खेलना बिल्कुल छोड़ दिया था, लेकिन बाद में उनकी सर्जरी हुई और फिर उन्होंने फिर से अपनी ट्रेनिंग शुरू की। साल दो हज़ार तीन में मैनचेस्टर यूनाइटेड ने उन्हें बारह मिलियन पाउंड में साइन किया था। इससे पहले इतनी रकम उनकी उम्र वाले किसी भी खिलाड़ी को नहीं मिली थी। सर एलेक्स फर्ग्यूसन ने रोनाल्डो को प्रतिष्ठित सात नंबर की शर्ट दी थी। उस समय रोनाल्डो की उम्र महज अठारह साल थी। इतने कम उम्र में अपने खेल से हर किसी का दिल जीतने वाले रोनाल्डो की हर ओर प्रशंसा होने लगी। इतना ही नहीं, मैडम तुसाड्स म्यूजियम में रोनाल्डो का मोम का पुतला भी लगा है। इसके अलावा साल दो हज़ार सात में उनकी ऑटोबायोग्राफी भी पब्लिश हुई, जिसका नाम है मोमेंट्स। बता दें, अपने करियर में रोनाल्डो पाँच सौ से भी ज्यादा क्लब के लिए खेल चुके हैं। साथ ही उनके नाम पर करीब सात सौ गोल दर्ज हैं। इसके अलावा रोनाल्डो कई पुरस्कारों से भी सम्मानित हो चुके हैं। पुर्तगाल के फुटबॉलर Cristiano Ronaldo के लिए साल दो हज़ार उन्नीस बेहद शानदार रहा। रोनाल्डो ने यूवेंटस के साथ सेरी ए टाइटल जीतने के अलावा पुर्तगाल को यूईएफए नेशंस लीग जीतने के लिए भी लीड किया और यूईएफए यूरो में जगह दिलाई। बता दें, रोनाल्डो हाल ही में ब्राजील के महान फुटबॉलर पेले को पीछे छोड़ते हुए सबसे ज्यादा गोल करने के मामले में दूसरे पायदान पर पहुंचे थे। जुवेंटस के खिलाड़ी रोनाल्डो ने यह उपलब्धि इटली की लीग सीरी ए के मैच में सासुओलो के खिलाफ टीम की तीन एक से जीत में हासिल की। पहला हाफ गोल रहित रहा और दोनों टीमें एक दूसरे की ताकत का अंदाजा लगाती रहीं।
स्पेशल डे में आज के लिए बस इतना ही। आपको हमारी ये रिपोर्ट कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।